सो हे गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम अपने फ़ोन के थ्रू एक Zoom meeting में आप आ, अपनी अपना जो Background है उसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो इसके दो ऑप्शन है आपके पास। अगर आपके पास एक अच्छा प्रोसेसर है, अगर आपके पास एट फिफ्टी फाइव स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है, तो आप उसको बिना कोई दूसरी ऐप यूज़ किए कर सकते हो स्क्रीन शेयर। लेकिन अगर आपके पास कोई अच्छा प्रोसेसर नहीं है, ठीक है, स्नैपड्रैगन एट थर्टी फाइव या फिर उसके बराबर के और जो प्रोसेसर्स हैं उन सब में बिल्ट इन आता है जूम ऐप में, लेकिन बाकी सब में जो है वो बिल्ट इन नहीं आता। तो उसके लिए आपको क्या करना है वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पे सबसे पहले मैं जूम ऐप ओपन कर लेता हूँ। तो जूम पे क्लिक कर दिया यहाँ पे मैंने, और एक नई मीटिंग स्टार्ट करता हूँ। न्यू मीटिंग पे क्लिक करता हूँ और स्टार्ट अ मीटिंग, और इस तरह से एक नई मीटिंग मेरी स्टार्ट हो रही है जूम में, और अभी ये कनेक्ट हो रहा है। तो ये कनेक्ट हो गया। अब मैं क्या करूँगा कि क्योंकि यहाँ पे हमारे पास बिल्ट इन वाला फंक्शन नहीं है वर्चुअल Background का, तो हम एक एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे। तो मैं यहाँ पे प्ले स्टोर पे चला जाता हूँ और वहाँ पे टाइप करता हूँ Fusion Cam, ठीक है। इस लिंक, इस ऐप का डिस्क्रिप-, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर प्ले स्टोर पर डायरेक्ट ऐसे Fusion Cam लिखकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने पहले से डाउनलोड की हुई है तो इसलिए ओपन का ऑप्शन आ रहा है, आपके पास डाउनलोड का ऑप्शन होगा, आप इंस्टॉल कर लेना इसको, डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना। फिर जब आपने ये इंस्टॉल कर ली है, अब आपको जूम पे जाना है और ये जो ग्रीन कलर का ऑप्शन है ना शेयर का, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्क्रीन शेयरिंग स्टार्ट करनी है। तो ये प्रॉम्प्ट होता है, आपको स्टार्ट नाउ पे क्लिक कर देना है और इस तरह से मेरी स्क्रीन शेयरिंग अब स्टार्ट हो गई है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे वो वाली ऐप ओपन कर लूँगा जो हमने इंस्टॉल करी थी, और ऊपर जो कैमरे का आइकन है इस पर मैं क्लिक करता हूँ। तो इस तरीके से जो है एक वर्चुअल Background मेरे पीछे लगा हुआ आता है इस एप्लीकेशन में, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके से वर्चुअल Background लगा हुआ दिख रहा है आपको, और इस तरह से कई सारे ऑप्शंस रहते हैं आपके पास। तो आप अपने Background जो है वो सिलेक्ट कर सकते हो, कौन सा वाला आपको सेलेक्ट करना है।
तो ये सारे कुछ इसमें से पहले, इसमें पहले से ही ऑप्शंस रहते हैं Background सेलेक्ट करने के लिए। और अगर आपको अपनी गैलरी में से कोई लगाना है तो उसका भी ऑप्शन है, वो भी मैं दिखाता हूँ। तो इस तरीके से आप जो पहले से हमारे पास टेम्पलेट्स हैं उसमें से कोई भी Background लगा सकते हैं। अगर आपको कोई नया लगाना है तो आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे एक मोर का ऑप्शन आपको दिख रहा है क्रॉस के नीचे, उस मोर पे क्लिक करना है और यहाँ पे use a background from your gallery, और यहाँ पे आपको ये गैलरी दिख रहा होगा टॉप राइट कॉर्नर में, इस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप गैलरी पे क्लिक करोगे इस तरीके से आपकी गैलरी में जितनी भी इमेज है वो सब ओपन हो जाएंगी। और एग्जांपल के लिए मैं कोई भी एक सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, I like it पे क्लिक किया मैंने और इस तरीके से वो जो इमेज थी मेरी गैलरी में वो देखो मेरे Background में अब लग चुकी है। ठीक है, तो इस तरीके से कोई भी इमेज जो आपकी गैलरी में है आप उसको भी लगा सकते हो Background में। और अब मैं दिखाता हूँ आपको कि सामने वाले के फ़ोन में जिसने जो दूसरा पार्टिसिपेंट है उसको आपका Background कैसा दिख रहा है। तो आप देख सकते हैं पिछला वाला जो फ़ोन था वो दूसरा फ़ोन था, ये दूसरा फ़ोन है। तो इस तरीके से दिख रही है आपको। सामने वाला जो बंदा है जो भी मीटिंग में कनेक्टेड है उसको इस तरीके से जो है मेरा Background दिखेगा, मेरी वीडियो दिखेगी। ठीक है, आप देख सकते हैं किस तरह से Background मेरा चेंज नज़र आ रहा है सामने वाले को। ये मेरा दूसरा वाला फ़ोन है जिससे मैंने दूसरी आ, किसी पार्टिसिपेंट्स ने मीटिंग ज्वाइन की हुई है। तो इस तरीके से Background दिखेगा। ठीक है, ये मैं उस वाले फ़ोन में चेंज कर रहा हूँ और यहाँ पे Background चेंज दिख रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से कोई भी Background सेट करके आप पहले से अपना सेट रख सकते हैं। So thank you for watching यार, शेयर कर देना वीडियो अगर पसंद आई हो।